Hello guys welcome back my channel तो आज हमारा स्टडी टॉपिक होगा विलियम शेक्सपियर द्वारा लिखा गया ए Winter's Tale जो बहुत ही यूनिक प्ले है, बहुत ही फ़ेमस प्ले है और वन ऑफ़ लास्ट प्लेज है विलियम शेक्सपियर के। तो उसकी स्टोरी समरी जानने से पहले हमेशा की तरह पहले हम इसका इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। Let's begin The Winter's Tale is a play by William Shakespeare originally published in the First Folio of 1623. Although it was grouped among the comedies, many modern editors have relabeled the play as one of Shakespeare's late romances. One of Shakespeare's final plays, The Winter's Tale is a romantic comedy with elements of tragedy. अभी इसकी स्टोरी जानने से पहले थोड़ा कैरेक्टर्स भी थोड़ा गौर कर लेते हैं। कैरेक्टर्स इसके हैं, दो मेन कैरेक्टर है। एक तो किंग ऑफ़ सिसिलिया और एक है किंग ऑफ़ बोहेमिया। ये दोनों फ्रेंड रहते हैं। किंग ऑफ़ सिसिलिया का नाम रहता है लियोनर्स और बोहेमिया का किंग रहता है पोलिक्सेंस। ये दोनों दोस्त रहते हैं। तो एक बार पोलिक्सेंस सोचता है कि मैं मेरे दोस्त के साथ मिलने के लिए जाता हूँ तो वो सिसिलिया जाता है अपने दोस्त से लियोनेट से मिलने के लिए। तो उस, वो उसको बोल, जब वो जाने के लिए होता है, वापस मिलकर वापस जाने के लिए जब होता है तो उसका दोस्त लियोनेट्स उसको बोलता है कि तुम रुक जाओ। तो पोलिक्सेंस बोलता है कि नहीं, मैं नहीं रुकूँगा, कि वो कई कई बहाने निकालता रहता है और नहीं रुकता है। फिर उसकी राजा की एक जो बीवी होती है, क्वीन होती है, वो प्रेग्नेंट रहती है, उसका नाम रहता है हर्मिया। हर्मियन हर्मियन बोलती है पोलिक्सेंस को रुकने के लिए। अब हर्मियन भी इसकी दोस्त रहती है पोलिक्सेंस की शुरू से, बचपन से दोस्त रहती है। तो वो मतलब पोलिक्सेंस क्या होता है कि एक औरत है, बोल रही है, मेरी दोस्त है, चलो क्यों ना रुक ही जाते हैं, दोनों लोग ने बोल दिया तो रुक जाते हैं। ऐसा सोच के वो रुक जाता है और इसका गलत इफ़ेक्ट पड़ जाता है किंग ऑफ़ सिसिलिया पे। लियोनेट सोचता है कि मेरे इतना बोलने के बाद तो वो रुका नहीं और मेरी बीवी ने एक बार क्या बोल दिया, वो रुक गया। और इससे उसके दिमाग में ये इफ़ेक्ट पड़ जाता है कि मेरी बीवी का और पोलिक्सेंस का कुछ रिलेशन चल रहा है। फिर वो इसका एक नोबल मैन रहता है कैमिलियो। कैमिलियो को ये बोलता है कि तू पोलिक्सेंस को जहर दे के जैसे भी करके उसको मार दे। अब कैमिलियो बेचारा रहता है एक अच्छा आदमी जो पोलिक्सेंस को बोल देता है कि मैं तुम्हें नहीं मारूँगा, तुम, तुम्हारा जो दोस्त है ये लियोनर्स, वो मुझे आदेश दिया है कि तुम्हें मार दूँ क्योंकि उसको लगता है कि तुम्हारा और उसकी बीवी का कोई रिलेशन है। तो वो पोलिक्सेंस सोचता है कि क्यों ना मतलब हमारी दोस्ती खराब करे, यहाँ से मैं चला ही जाता हूँ। अब केमिलियो इसके साथ इसलिए चला जाता है क्योंकि उसको मारता नहीं है, राजा के आदेश का पालन नहीं करते है। तो राजा के आदेश का पालन नहीं करना एक सजा जैसा हो गया तो वो अपनी सजा नहीं भुगतने के तौर पे वो पोलिक्सेंस के साथ चला जाता है बोहेमिया।
अभी ये कहानी यहाँ ही खत्म हो जाती है और वो वहाँ पे चले जाते हैं। फिर नेक्स्ट स्टोरी यहाँ पे चलता है कि ये ये अपनी जो ये रहती है बीवी, ये इसके पीछे पड़ जाता है लियोनर्स और बोलता है कि तुम्हारा और पोलिक्सेंस का कुछ रिलेशन था, मुझे तो विश्वास ही नहीं है कि जो मेरा बेटा है मेमिलस वो मेरा बच्चा है या किसी और का है, ऐसे करके वो उस पर आरोप पे आरोप लगाया जाता है। और हरमिन बेचारी हमेशा बोलती रहती है, मैं बेकसूर हूँ, मैं बेकसूर हूँ, लेकिन वो किसी की सुनता नहीं है और उसको जेल में डाल देता है। जेल में डाल देता है तो एक लड़की और होती है पोलिना। ये पोलिना बोलती है कि तुम ऐसा, आप ऐसा क्यों कर रहे हो? हरमिन ऐसी नहीं है और जो आपका बेटा है मेमिलस वो भी आप ही का है और आपके जो अभी होने वाली संतान है वो भी आपकी है। बेचारी हरमिन क्वीन जो है वो बेकसूर है, वो सिर्फ़ उसका दोस्त है और कुछ नहीं है। किंग ऑफ़ सिसिलिया के दिमाग में एक बार जो शक घुस गया, वो घुस गया, वो उसको निकालने वालों में नहीं था, वो किसी की सुनने वालों में नहीं था। फिर बाद में क्या होता है कि कुछ दिनों बाद में मेमिलस मर जाता है और किंग ऑफ़ सिसिलिया को इस चीज़ का बहुत झटका लगता है और हरमिन भी ये चीज़ सुनते ही बेहोश हो जाती है और सबको लगता है, पोलिना फिर उसको वहाँ से ले जाती है और सबको लगता है कि हरमिन मर गई है और पोलिना भी आके बोल देती है कि हाँ हरमिन मर गई है, ये अपनी दुख की खबर सुन के। अब सिसिलिया जो राजा सिसिलिया था, सिसिलिया का जो राजा था लियोनर्स, उसको तब पता लगता है कि मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी है, मेरी जो क्वीन थी वो बेकसूर थी और जो वो लड़क, वो पोलिक्सेंस था मेरा दोस्त, मैंने उस पर भी शक किया, वो अपने आप को गुनहगार मानता है। उससे पहले एक वो भविष्यवाणी होती है, जब उसको भविष्यवाणी पढ़ के सुनाई जाती है कि अगर राजा अपनी बीवी पे विश्वास नहीं करेगा तो आजीवन उसको बिना वारिस के रहना पड़ेगा, क्योंकि जो ये रानी है ये बेकसूर है और जो तुम्हारा दोस्त है वो भी बेकसूर है और इन दोनों का जो रिलेशन है सिर्फ़ और सिर्फ़ दोस्ती का है। लेकिन तब भी वो विश्वास नहीं करता, लेकिन फिर जब वो मेमिलस मर जाता है और क्वीन हरमिन का भी ऐसे आ जाता है कि वो भी मर गई है, तब उसको समझ में आता है और वो बोलता है कि मेरा बेटा और मेरी क्वीन की जो टोम्ब है वो मैं एक ही जगह बनाऊँगा और मैं जीवन भर अपनी इस गलती को बार बार उसकी टोम पे जाके, उन दोनों की टोम पे जाके दोहराऊँगा कि मैं इन दोनों में मेरी बीवी पे विश्वास नहीं किया और मैंने मेरी बीवी और मेरा बच्चा दोनों खो दिया। अब उससे पहले उस रानी के वो बच्चा हो जाता है, जो वो प्रेग्नेंट थी, वो होने वाला रहता है, वो हो जाता है। तो पोलिना का जो पति रहता है एंटीगस, वो एंटीगस उसको जंगल में छोड़ के आ जाता है। अब जंगल में छोड़ के आ जाता है तो एक सेफर्ड को वो मिल जाती है। सेफर्ड उसको ले जाता है, पालता है, पोसता है और खूब बड़ी कर देता है। जब वो बड़ी हो जाती है तो किंग ऑफ़ पोलिक्सेंस का जो बेटा रहता है फ्लोरीजेल, फ्लोरीजेल, वो उसके प्यार में पड़ जाता है। पोलिक्सेंस को पहले तो पता नहीं रहता है, फिर वो केमिलियो से पूछता है कि आजकल मुझे मेरा बेटा दिखाई नहीं देता है, क्या बात है? तो केमिलियो और कोई लोग उनको बताते हैं कि वो ऐसे सेफर्ड की बेटी के प्यार में है। फिर वो क्या होता है कि भेस बदल के अपना गेटअप चेंज करके ये दोनों कैमिलियन पोलिक्सेंस जाता है और देखता है कि उसका बेटा तो सेफर्ड के घर में एक फ़ंक्शन इंजॉय कर रहा है। फिर बाद में ये अपने बेटे को बोल देता है कि मैं तुम्हारी सेफर्ड की बेटे, सेफर्ड की बेटी से शादी नहीं करने दूँगा। अगर तुमने ऐसा किया तो मैं सारे सेफर्ड को मार दूँगा और ना ही तुम्हारी शादी सक्सेसफुल होने दूँगा। इस डर से फ्लोरी जोएल क्या करता है कि ये उस उस लड़की का जो नाम रहता है वो रहता है परडिता। तो वो परडिता को लेके भाग जाता है और सेफर्ड जो लोग रहते हैं वो अपनी जान बचाने के लिए सच्चाई उगल देते हैं कि ये हमारी बेटी नहीं है, हमें बहुत पहले मिली थी, फिर हमने उसको पाल पोस के बड़ा किया, वो हमारी बेटी नहीं है। फिर कैसे जैसे इन दोनों, इनको पता लगता है कि पोलिक्सेंस को पता लगता है कि जो मेरा बेटा है वो उसको लेके भाग गया है सिसिलिया। तो परडिता और फ्लोरजेल सिसिलिया में जाता है तो पहले तो ये फ्लोरजेल झूठ बोल देता है कि हाँ हम दोनों शादी करके आए हैं और हमारे पिता की अनुमति से ही यहाँ आए हैं तो आप हमें रख लीजिए यहाँ पे कुछ दिनों के लिए ताकि हम यहाँ मतलब सिसिलिया में रह के थोड़ा इंजॉय कर सकें। पहले तो किंग मान जाता है, लेकिन फिर कुछ लोग आके बोलते हैं कि ऐसा नहीं है, ये बिना अनुमति की शादी करा है और सेफर्ड की बेटी से शादी करा है, इसलिए वो पोलिक्सेंस आने ही वाला है इनकी, इनको ढूंढते हुए। फिर बाद में ये जो लड़का रहता है फ्लोरजेल, ये अपनी गलती स्वीकार कर लेता है, लेकिन बोलता है कि मैं इस लड़की से बहुत प्यार करता हूँ, मैं इसी से शादी करूँगा, चाहे ये सेफर्ड की हो चाहे किसी और की हो। तो वो जो लियोनट्स है उसको तो वो तो पहले ही बेचारा धोखा खाया हुआ रहता है अपने सोच में, अपनी आ, आ, क्या बोलते हैं विश्वास में, अपने ही सोच में, अपने ही विचारधारा में जब वो खा लेता है धोखा तो उसका नज़रिया ही चेंज हो जाता है। नज़रिया चेंज हो जाने से वो उस फ्लोरिजेल का साथ देता है और बोलता है कि मैं तुम्हारा साथ दूँगा और मैं तुम्हारी शादी इसी के साथ ही कराऊँगा। तो फिर बाद में ये सेफर्ड और पोलिक्सेंस, केमिलियो और ये सारे लोग यहाँ पे सिसिलिया आ जाते हैं। सिसिलिया के अंदर जब फ्लोरीजेल को पूछा जाता है तो ये सेफर्ड लोग बताते हैं कि हमें ऐसे ऐसे करके लड़की मिली थी और एक रानी की एक उसमें वो लेटर भी मिला था इस लड़की के पास में जिसका परडिता नाम रख देना, इसलिए हमने परडिता नाम रख दी, बाकी ये हमारी बेटी नहीं है, ये पता नहीं किसकी बेटी है। फिर ये पोलिना बोलती है कि ये बेटी हरमिन की है और ये मेरे पति एंटीगस ने जंगल में छोड़ी थी। एंटीगस को क्या होता है, उसी टाइम पे जब वो जंगल में छोड़ता है तो उसको भालू खा जाते हैं, तो वो मर जाता है। फिर वो किंग ऑफ सिसिलिया उसको एक्सेप्ट कर लेता है और पोलिक्सेंस भी उसको एक्सेप्ट कर लेता है कि चलो अगर लियोनट्स की बेटी है, सेफर्ड की बेटी नहीं है, राजा की बेटी है, तो उसकी शादी के लिए मान जाता है। ऐसे करके फ्लोरिजेल और उसकी दोनों की शादी हो जाती है परडिता की। और केमिलियो को भी माफ़ कर देता है, केमिलियो को माफ़ कर देता है कि ये गलत नहीं था, सही था कि मेरा दोस्त मरते मरते रह गया, बीवी तो मरी गई, दोस्त और मर जाता। फिर एक बार जब वो पोलिना रहती है, वो अपनी उसकी बेटी परडिता को एक उसकी स्टैचू दिखाने के लिए जाती है हरमिन की, चलो मैं तुम्हारी माँ की हरमिन, वो हरमिन की स्टैचू दिखाती हूँ। दिखाने जाती है तो वो सजीव जैसे लगती है वो स्टैचू। तो ये किंग सोचता है, लियोनेट सोचता है कि ये सजीव ऐसे लग रही है, लेकिन ये मूर्ति थोड़ी एजेड लग रही है, जिस एज में मेरी बीवी मरी थी इतनी एज में नहीं लग रही है। तो पोलिना बोलती है मुझे एक मैजिक आता है, मैं इस स्टैचू को मूव ऑन मूव करा सकती हूँ। तो वो बोलती है कि तुम मतलब स्टेच्यू को बोलती है कि तुम जिंदा जैसे रिएक्ट करने लग जाओ। फिर बाद में किंग ऑफ सिसिलिया खुश हो जाता है, परडिता भी खुश हो जाती है कि वाह मेरी माँ की स्टेचू एक मूव भी करेगी और मतलब एक सजीव जैसी लग रही है। फिर पोलिना बोलती है कि मरी नहीं थी, हमने सिर्फ एक ड्रामा किया था आपको समझाने के लिए। फिर ऐसे करके किंग ऑफ सिसिलिया हरमिन को एक्सेप्ट कर लेता है और अपनी गलती मा, वो माफी माँगता है, अपनी गलती एक्सेप्ट करता है और पोलिक्सेंस को भी वो गल, माफी माँगता है। ऐसे करके ये सब लोग मिल जाते हैं। फिर बाद में किंग ऑफ सिसिलिया एक फेवर और करता है जो पोलिना पे करता है कि तुमने मेरा इतना साथ दिया है, इसके लिए तुम्हारा पति तो जो मर गया है, अब तुम केमिलियो से शादी कर लो ताकि तुम्हें तुम्हारे साथ भी मैं न्याय कर सकूं। ऐसे करके वो केमिलियो के साथ शादी हो जाती है। ऐसे करके सब मिल जाते हैं। उसकी जो एंडिंग है हैप्पी एंडिंग होती है, लेकिन बस इसमें एक मौत होती है जो मेमिलस नाम के बेटा रहता है, वो बहुत दिनों से बीमार चलता है, उसकी मौत हो जाती है और यहीं पे इसकी कहानी खत्म होती है। ओके, स्टोरी आपको समझ में आई? आशा करती हूँ कि आपको समझ में आई होगी। ये स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, फेमस भी है बहुत प्ले और इम्पोर्टेंट भी है। इसका जो मेन इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है स्टोरी में, मतलब समरी के थ्रू हम कैरेक्टर्स को समझ लेते हैं तो क्वेश्चन इजी हो जाते हैं। ओके, तो आज के लिए है थैंक यू.